Hello friends, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले जो यहाँ पे पटना हाई कोर्ट में 8 दिसंबर को सुनवाई होने वाला था, उसका डेट बढ़ा करके अब 13 दिसंबर कर दिया गया है। तो क्या इसका कारण हो सकता है? देखिए इसमें लिखा हुआ है, LNMU में छात्रों का नामांकन से परीक्षा तक का काम करने वाली एनसीसीएफ एजेंसी की ओर से विश्वविद्यालय के खिलाफ उच्च न्यायालय में दायर वाद की सुनवाई अब 13 दिसंबर को होगी। बताया जाता है कि बुधवार को दायर वाद की सुनवाई उच्च न्यायालय में हुई। इसमें एनसीसीएफ एजेंसी के अधिवक्ता ने विश्वविद्यालय द्वारा रखे गए पक्ष का अवलोकन करने के बाद पक्ष न्यायालय में पक्ष रखने के लिए 12 दिसंबर तक समय मांग लिया है। इसके अनुसार अब जब तक बंद पड़े डाटा सेंटर को खोलने के लिए विश्वविद्यालय संबंधित एजेंसी के साथ समझौता के तहत वैकल्पिक रास्ता नहीं अपनाता है तो 13 दिसंबर तक ना ही डिग्री Part 3 सत्र अठारह से इक्कीस के अस्सी हज़ार छात्रों का result प्रकाशित होगा और ना ही 2021 तक के सैकड़ों छात्रों का लंबित कार्यों का निष्पादन हो सकेगा। इतना ही नहीं, पीजी सेकेंड सेमेस्टर सत्र 20 से 22 एवं फोर्थ सेमेस्टर सत्र 19 से 21 के छात्रों का परीक्षा फॉर्म भी नहीं भरा जा सकेगा। बता दें कि विश्वविद्यालय के छात्रों का नामांकन से परीक्षा फल प्रकाशन तक का काम करने वाली पुरानी एजेंसी ने डिग्री Part 1 सत्र 20 से 21 परीक्षा की सब्सिडरी की कॉपी एग्रीमेंट के विपरीत जाकर दूसरी एजेंसी के माध्यम जांच करा लेने के विरुद्ध विश्वविद्यालय ने के खिलाफ उच्च न्यायालय में वाद दायर कर रखा है। इधर विश्वविद्यालय ने उस एजेंसी के डाटा सेंटर में ताला बंद कर रखा है, जिसके कारण छात्रों का भविष्य आधार में लटका हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत बड़ा घोटाला हो रखा है, छात्रों का result व लंबित कार्य अटका। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे छात्र छात्राएं परेशान हो रहे हैं, उनका result क्यों नहीं जारी किया जा रहा है और यहाँ पे इस मैटर को और आगे बढ़ाया जा रहा है। तो ऐसे कैसे होगा फ्रेंड्स, जल्दी से यहाँ पे कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है। अब देखिए क्या होता है, आपका result मुश्किल से जनवरी तक चला ही जाएगा लग रहा है, और नहीं जनवरी तक जाएगा तो जनवरी फर्स्ट वीक में आ जाना चाहिए आपका result. देखते क्या होता है। तो वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.